आप सभी का स्वागत है हमारे channel Engineer's Coach में। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि क्यूब क्या होता है, cubic feet kya hota hai, cubic feet को कहाँ यूज़ करते हैं, कैसे यूज़ करते हैं, किन चीज़ों को मेज़र करने के लिए cubic feet का इस्तेमाल करते हैं। तो आज हम आपको ये चीज़ समझाएंगे एक एग्जाम्पल के साथ। स्टार्ट करते हैं। पहले देखते हैं cubic feet को। अब ये cubic feet जो है दो वर्ड से बना हुआ है। पहला है क्यूब एंड दूसरा है feet, दो वर्ड से बना है। तो आप feet inches तो आप जान रहे हो क्या चीज़ है, वन feet two feet, okay, ये हो गया। और, और अब cube kya hai, आप सभी ने प्राइमरी क्लासेस में पढ़ रखा होगा शेप्स के बारे में कि सर्कल, रेक्टेंगल, स्क्वायर। तो स्क्वायर की अगर हम बात करें तो स्क्वायर के बारे में आप लोग जानते होंगे कि उसके, अ, जो चारों साइड्स होते हैं, ये जो चारों साइड होंगे वो इक्वल होंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर ये लेंथ दस feet है तो ये भी दस feet होगी, ये भी दस feet होगी एंड ये भी दस feet होगी। और जो इसके कॉर्नर्स होंगे वो कितने एंगल पे होंगे, ये सारे कॉर्नर्स नाइन्टी डिग्री के एंगल पे होंगे। अगर अब इस स्क्वायर को अगर हम थ्री डी में बनाने की कोशिश करते हैं, देखिए ये थ्री डी स्क्वायर कुछ ऐसा दिखेगा। अब आप एक क्यूब को कह सकते हो कि एक ऐसा थ्री डी स्क्वायर जिसके जो सिक्स साइड्स हैं वो इक्वल होंगे, मतलब वो जितने साइड हैं स्क्वायर के, जैसे मान लेते हैं ये एक थ्री डी स्क्वायर है, यही चीज़ ये चीज़ है, ओके। तो अब इसके कितने साइड हैं, one two three four five six, मतलब सिक्स साइड्स हैं। तो एक ऐसा थ्री डी स्क्वायर जिसके सिक्स साइड्स पूरे इक्वल हो, उसको आप कह सकते हो कि वो क्यूब है। जैसे अगर, अ, मान लेते हैं अगर ये लेंथ टेन feet है तो ये भी, ये भी टेन feet होगी, ये भी टेन feet होगी, और स्क्वायर है तो सारे साइड्स इक्वल होंगे और जो भी एंगल्स हैं वो नाइन्टी डिग्री होगी कॉर्नर्स के। तो ये हो जाता है क्यूब। अब बात कर लेते हैं cubic feet kya hota hai. क्यूब तो क्लियर है, क्यूब क्या होता है। अब cubic feet की अगर हम बात करें तो हम कह सकते हैं एक ऐसा क्यूब, पहले क्यूब बना लेते हैं, एक ऐसा क्यूब जिसके सारे साइड्स वन फीट हों। जैसे ये वन फीट है तो इसकी हाइट भी वन फीट है, इसकी डेप्थ भी वन फीट होगी। जैसे कि मान लेते हैं कि सेम यही क्यूब है, मान लेते हैं, वैसे ये क्यूब के शेप में है नहीं, लेकिन मानने में क्या अर्ज़ है, तो मान लेते हैं कि ये सेम क्यूब है। अब इसकी चौड़ाई भी वन फीट है, इसकी हाइट भी वन फीट है एंड इसकी डेप्थ भी वन फीट है। तो ये आपका जो जितना भी ये स्पेस कवर कर रहा है, ये इसका जितना भी स्पेस कवर कर रहा है, ये वन Cubic feet है। मतलब ये Cubic feet का हो या वन Cubic feet का हो, तो ये होता है Cubic feet. और Cubic feet का यूज़ हम लोग क्यों करते हैं? हम लोग Cubic feet का यूज़ करते हैं वॉल्यूम निकालने के लिए, वॉल्यूम को मेज़र करने के लिए। वॉल्यूम क्या होता है? वॉल्यूम कह सकते हो कि एक स्पेस जो भी ये ऑब्जेक्ट कवर किया है। अब ये कोई ऑब्जेक्ट है, ठीक है, अब ये कितना जगह कवर किया है। जैसे कोई अगर हम लाइन यहाँ पे ड्रॉ करते हैं तो इस लाइन में हम लोग क्या निकाल सकते हैं? हम लोग इसकी बस लेंथ निकाल सकते हैं कि ये लेंथ कितनी है हमारे पास। यहाँ पे इसको हम लोग वन डी बोल देंगे, वन डायमेंशन है, बस एक डायमेंशन है हमारे पास इसको मेज़र करने के लिए। वही अब कोई स्क्वायर है, स्क्वायर में हमें ये साइड पता है, हमें ये साइड पता है, मतलब हमें इसकी चौड़ाई भी पता है, हमें इसकी हाइट भी या फिर डेप्थ भी पता है। तो इसमें हम लोग क्या निकाल सकते हैं? हम लोग इसका एरिया निकाल सकते हैं कि ये कितना एरिया कवर किए हुए है। लेकिन इस स्क्वायर का हम लोग बस एरिया निकाल पाएंगे क्योंकि हमें अभी इसकी डेप्थ नहीं पता है। अगर डेप्थ पता हो जाए इसकी तो हम लोग निकाल सकते हैं कि ये कितना वॉल्यूम है, कितना जगह ये कवर करेगा। तो जैसे मान लेते हैं अगर इसकी कोई डेप्थ हो, जैसे ये सेम स्क्वायर है यहाँ पे, जैसे मान लेते हैं ये साइड था ये, अब हमें हमें इसमें ये लेंथ पता थी ये वाली, और ये भी पता है। अब हमें क्या पता चल गया इस थ्री डी से कि इसकी कोई डेप्थ भी है। तो इससे हम ये पता लगा सकते हैं कि ये कितना जगह कवर किए हुए, ये कितना जगह कवर किए हुए है और इसकी क्या वॉल्यूम है। अब समझाते हैं एक एग्जांपल से। मान लेते हैं कि ये वन Cubic feet है। जैसे कि हमने बताया Cubic feet क्या होता है कि एक ऐसा क्यूब जिसके पूरे साइड्स वन फीट के हों। जैसे ये वन फीट है तो ये भी वन फीट है एंड ये भी वन फीट। तो मान लेते हैं ये एक Cubic feet है, ठीक है, ये स्पेस एक वन Cubic feet स्पेस, ये इसका जो वॉल्यूम है वन Cubic feet है।
अब, अब मान लेते हैं ये कोई बॉक्स है। ये बॉक्स तो बहुत छोट, एक एग्जांपल के साथ समझाते हैं। ये तो ऐसे छः इंच बाई तीन इंच का होगा, लेकिन मानने में क्या हर्ज है, मान लेते हैं ये लेंथ आपकी है बीस फीट की, इसकी हाइट है, आ, इसकी हाइट मान लेते हैं दस फीट एंड इसकी जो डेप्थ है वो मान लेते हैं पंद्रह फीट। अब इसको ड्रॉ करते हैं। हमारे पास यहाँ पे अब थ्री डायमेंशन है कि हम इसकी, हमें इसकी लेंथ भी पता है, हमें इसकी हाइट भी पता है, हमें इसकी डेप्थ भी पता है। अब हम इससे ये पता लगा सकते हैं कि ऐसे कितने Cubic feet, ऐसे कितने Cubic feet इस बॉक्स के अंदर आ जाएंगे। कैसे? अब हम क्या करेंगे, इस बॉक्स का वॉल्यूम निकाल लेंगे। वॉल्यूम निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, ये तीनों जो लेंथ है उसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। Twenty into ten into fifteen, ये feet, feet में है। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई करने के बाद हमारा वैल्यू आएगा three thousand C U F T cubic feet. मतलब इसका ये थ्री थाउजेंड cubic feet का ये मतलब है कि ऐसे तीन हज़ार Cubic feet इस बॉक्स के अंदर आ सकते हैं। मतलब ऐसे तीन हज़ार Cubic feet, ये जो आप ये वन Cubic feet है, ऐसे तीन हज़ार Cubic feet इस बॉक्स में आ सकते हैं, मतलब इस बॉक्स में। ओके, तो आप कह सकते हो Cubic feet एक यूनिट है, क्या मेज़र करने के लिए, एक यूनिट वॉल्यूम मेज़र करने के लिए। एक एग्जांपल और देख लो, जैसे ये वन Cubic feet है, इसके बगल में एक और Cubic feet अगर हम बना दें, एक और अगर हम ये Cubic feet बना दें, तो अब ये टोटल स्पेस, टोटल वॉल्यूम कितना हो गया। ये पहले ये वन Cubic feet था, अब ये हो गया टू Cubic feet. तो Cubic feet का यूज़ हम लोग करते हैं वॉल्यूम को मेज़र करने के लिए, एंड Square Feet का यूज़ करते हैं area को मेज़र करने के लिए। जैसे कोई लेंथ है, मान लो ये कोई एरिया है दस बाई दस की, दस फीट बाई दस फीट की, तो इसका अगर हमें एरिया निकालना होगा तो इसकी जो, जो भी विड्थ है इंटू इसकी जो भी चौड़ाई है वो मल्टीप्लाई कर देंगे, ten into ten hundred square feet ही हमें, हम एरिया निकाल लिए।
लेकिन वॉल्यूम कैसे निकालेंगे? वॉल्यूम ऐसे निकालेंगे। तो किन चीज़ों को मेज़र करने के लिए Cubic feet का इस्तेमाल करते हैं? बहुत सी चीज़ें, लेकिन कुछ एग्जांपल के लिए समझा दे, समझा देते हैं। जैसे कि आप कंक्रीट, कितनी कंक्रीट है वो Cubic feet में मेज़र कर सकते हो, बालू को मेज़र कर सकते हो, कितनी सैंड आई है, कितनी एग्रीगेट है Cubic feet. जैसे एक और एग्जांपल, जैसे यहाँ पे कोई मान लेते हैं, अब ये एरिया कोई नीचे नीचे है, अब इसको फिल करने के लिए कितनी सैंड लगेगी, कितनी सैंड लगेगी, तो हम यहाँ से ये कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर हमें इसकी चौड़ाई पता है, इसकी हाइट पता है, और अगर हमें इसकी डेप्थ भी पता चल जाए, जैसे अभी हम ये साइड से देख रहे हैं, लेकिन अगर हम ऊपर से भी अगर देखें इसे, तो इस डायग्राम में, जैसे बस इस वाले अगर डायग्राम को देखें कि हमें कितने क्यूबिक सैंड इसमें फिल करनी है, क्यूबिक सैंड कितनी Cubic feet सैंड फिल करनी है, वो अभी हम नहीं निकाल पाएंगे। लेकिन अगर हम इसके टॉप व्यू से अगर इसको देखते हैं, जैसे मान लो ये पेड़ है, ये वाला पेड़, इसको टॉप व्यू से देखेंगे तो कुछ ऐसा दिखेगा। तो इस डायग्राम से हमें ये नहीं पता चल रहा था कि इसमें कितना सैंड फिल करना है, क्योंकि हमें इसकी ये लेंथ पता है, हमें इसकी हाइट पता है, लेकिन हमें इसकी विड्थ नहीं पता था। लेकिन अगर हम इसको टॉप व्यू से देखते हैं तो हमें यहाँ पे विड्थ भी मिल गई, मतलब हमें यहाँ पे थ्री डायमेंशन मिल जा रही है, लेंथ, हाइट एंड विड्थ, जिस जिससे कि हम उसका वॉल्यूम निकाल सकते हैं कि कितना वॉल्यूम उसमें सैंड लगेगा, कितना Cubic feet सैंड लगेगा। तो अगर इस चीज़ को अगर हम बनाएं, जैसे थ्री डी में अगर हम बनाते हैं, तो ये जगह कुछ ऐसी दिखेगी जिसमें इसमें सैंड को फिल करना है। ये आपकी ये लेंथ हो गई, ये हाइट हो गई, एंड ये जो विड्थ है ये इसकी विड्थ हो गई। अब इसमें कितना सैंड फिल करना है ये आप Cubic feet में इसको निकाल सकते हो। तो इस वीडियो से अगर आपने कुछ सीखा है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करने में कंजूसी मत करना। कोई क्वेश्चन होगा तो कमेंट बॉक्स में ड्रॉप कर दो, किसी टॉपिक पे वीडियो चाहिए वो भी कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.